Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel Bull Markets आपको पता होगा कि income tax की return की due date काफी पास आ चुकी है जो की है 31st of July अगर आपने अभी तक income tax की return फाइल नहीं किये और आपको ये समस्या है कि कौन सा form आपको select करना चाहिए तो मैं आपको एकदम simple language में explain करूँगा कि कौन से income के लिए कौन सा form select करना चाहिए अगर आप इस channel पे नए हो तो channel को जरूर subscribe कीजिए और video को end तक देखिए सबसे पहले हम ITR1 की बात करेंगे आप कहीं पे job करते हो और आपको कहीं से salary मिल रही है तो आपको ITR1 भरना है आपके पास में कोई property है जिसे आपने rent पे चड़ा रखा है तो आपको ITR1 भरना है लेकिन अगर आपके पास में एक से ज्यादा property है तो आपको ITR2 भरना है other sources की income जैसे कि किसी company का dividend मिला हो या फिर आपको कोई interest मिला हो जैसे FD का interest हो या फिर savings bank account का interest हो तो आपको ITR1 भरना है लेकिन अगर आपके income 50 lakh से ज्यादा है तो आपको ITR2 भरना है अगर आपने कोई share market का transaction किया है जैसे कि sale of share किया है तो आपको ITR2 भरना है सिर्फ purchase किया है और sale नहीं किया है तो आपको ITR1 ही भरना है अगर mutual fund की बात करो तो कुछ redeem किया है mutual fund तो आपको ITR2 भरना है सिर्फ investment किये mutual funds में और sale नहीं किया है तो आपको ITR1 ही भरना है अभी हम ITR2 की बात करेंगे अगर आपको कहीं से salary मिली है या फिर आपके पास में एक से ज्यादा house property है जहां से आपको rent मिला है तो in that case आपको ITR2 फाइल करना पड़ेगा अगर आपको capital gains हुआ है short term या फिर long term in that case आपको ITR2 फाइल करना पड़ेगा अगर F&O के transaction है या फिर intraday के transactions है तो in that case आपको ITR3 के साथ या फिर ITR4 के साथ जाना होगा depending upon the profit अगर आपको कोई dividend या फिर interest मिला है तो in that case dividend या फिर interest तो सारे ही returns में आपको मिल जाएगा तो इसमें कोई problem वाली बात नहीं है लेकिन अगर आपने सिर्फ purchase किया है और sell नहीं किया है तो I would suggest that you should file ITR1 अब यहां ITR3 की बात करेंगे ITR3 उन cases में लागू होता है जहां पे F&O के transactions होते है या फिर intraday के transactions होते है या फिर आपकी कोई ऐसी business income है जहां पे आपका profit 6% से कम का है तो उन cases में आपको audit करवाना होता है audit करवाने के बाद में आप return file कर सकते है in ITR3 F&O के case के अंदर अगर आपको loss हुआ है या फिर आपका profit 6% of the turnover से नीचे है तो उन cases में आपको audit करवाना होता है और आपको ITR3 file करनी होती है businesses के case में आइदर आपका turnover काफी ज्यादा होगा beyond the prescribed limit या फिर आपका business आपको वहां पे loss हुआ है या फिर आपका जो turnover के हिसाब से 6% profit नहीं बन रहा है तो वहां पे आपको audit करवाना होता है और ITR3 file करनी होती है अब यहां ITR4 की बात करेंगे ITR4 उन cases में लागू होता है जहां पे presumptive taxation के rules फॉलो किये जाते है मान के चलो आप trading का या फिर manufacturing का business करते हो उन cases में आपको minimum 8% turnover का profit दिखाना होता है मान के चलो आपने 1,00,00 रुपे का turnover किया है उसका 8% minimum 8,000 रुपीज तो आपको profit दिखाना ही होता है अगर आप 8 के नीचे चले जाओगे तो आपको वहां पे audit कराना होगा और आपको ITR3 file करना होगा इन case of professionals आपको 50% of your turnover income में दिखाना होता है अगर आप doctor, lawyer या engineer हो तो वहां पे जितना भी आपका turnover होगा उसका minimum 50% आपका net profit गिना जाएगा उसके उपर होगा तो वो गिना जाएगा या फिर minimum 50% पे आपको tax pay करना ही होगा अगर आपको कोई capital gain का transaction है तो उसके लिए आपको ITR3 भरना होगा ITR4 में वो नहीं होता है अब यहां इसे एकदम simple language में summarize कर लेंगे आपको कोई salary मिली है और dividend मिला है तो उस case में आपको ITR1 भरना है अगर आपकी कोई mutual fund की SIP चल रही है लेकिन आपने वहाँ redeem नहीं किया है कुछ भी तो आपको वहाँ पे भी ITR1 ही भरना है अगर आपने purchase किये shares तो आपको ITR1 ही भरना है लेकिन अगर आपने sell किया है तो आपको ITR2 भरना होगा जहाँ पे आपको capital gains हुआ होगा अगर आपने F&O या फिर intraday की trading की है तो आपको उस case में अगर profit कम दिखाना है या फिर आपका loss है तो उस case में आपको ITR3 भरना है वहाँ पे आपको audit भी करवाना होगा लेकिन अगर आपके पास में salary है capital gains है business income है और house property भी है तो आपको वहाँ पे ITR3 भरना होगा जस्ट आपके पास में salary है और आप freelancing करते हो वहाँ पे आपको कुछ profit होता है तो उस case में आपको ITR4 भरना है जहाँ पे आपको कोई capital gains नहीं है लेकिन अगर आपको capital gains है और business income है तो वहाँ पे आपको ITR3 भरना है आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयो अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को like कीजे और comment करके बताए कि आपको वीडियो कैसा लगा अगर आपको कोई query है तो please आपके queries आप comment में दाल दीजिए मैं mostly आपको answer कर दूँगा अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को like कीजे और channel को जरूर subscribe कीजे